आज के इस वीडियो के माध्यम से हम भारत के एक इंपॉर्टेंट प्लेटू chota nagpur plateau की सभी महत्वपूर्ण बातों को जानने का प्रयास करेंगे, जैसे यह भारत में कहाँ लोकेटेड है और किन-किन राज्यों में ये फैला हुआ है, यहाँ का कुल एरिया कितना है, यहाँ का एवरेज एलिवेशन और हाईएस्ट पीक कौन सी है और यहाँ कौन-कौन सी प्रमुख नदियाँ फ्लो करती हैं। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि इसे भारत का मिनरल हाउस या फिर ये भारत के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। तो सबसे पहले तो हम यही समझ लेते हैं कि आखिरकार इसका इंडिया में लोकेशन कहाँ है। तो आप देखेंगे जो ये एरिया है इंडिया में, यही है chota nagpur plateau. और इस एरिया को आप और अच्छे से नेक्स्ट मैप में समझ सकते हैं, जो कि काफ़ी डिटेल में बताया गया है। तो आप यहाँ पास देखेंगे कि जो chota nagpur plateau है ये बेसिकली भारत के कुछ राज्यों में फैला है, लेकिन ज़्यादातर जो एरिया है वो आता है झारखंड के अंतर्गत। इसके अलावा ये छत्तीसगढ़, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और बिहार में फैला है। और यदि हम बात करें जो ज्योग्राफिकल फीचर्स हैं वो कौन-कौन से इसको घेरे हुए हैं, तो आप देखें नॉर्थ में ये पूरा गंगा का प्लेन है, ईस्ट में भी आपको गंगा का प्लेन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा साउथ में आपको महानदी बेसिन देखने को मिल जाएगी। आप देखिए पूरी महानदी बेसिन वाला ये पूरा एरिया है। और आपको वेस्ट में बघेलखंड प्लेटू देखने को मिल जाएगा। और जो ये पूरा एरिया है ये है chota nagpur plateau. अब हम बात करें यहाँ की कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स की, तो आप देखें नॉर्दर्न में जो बॉर्डर बनाती है वो है सोन रिवर। इसके अलावा जो यहाँ की सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है जो chota nagpur plateau के बीचों बीच से गुजरती है वो है दामोदर रिवर। आप देख सकते हैं ये है पूरी दामोदर रिवर। और दामोदर वैली के अलावा पर्याप्त मात्रा में कोल और बाकी मिनरल्स भी पाए जाते हैं, इसलिए यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में इंडिया के आपको आयरन एंड स्टील प्लांट्स देखने को मिल जाएंगे, जिसमें भिलाई हो गया, राउरकेला है, बोकारो है, जमशेदपुर है, ये सब आपको इसी एरिया में देखने को मिल जाएंगे। और यदि हम कुछ और इम्पोर्टेंट रिवर की बात करें यहाँ की, तो उसमें आप देखिए कंसावती है, सुवर्ण रेखा है, बैतरणी है, ब्राह्मणी है। इसके अलावा आप देखें कुछ और छोटी-छोटी नदियां हैं, जैसे नॉर्थ कोयल हो गई, साउथ कोयल हो गई, कान्हर रिवर है। तो ये यहाँ की इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट जो इधर की रिवर है वो है दामोदर रिवर। और एक समय दामोदर रिवर को यहाँ का शोक भी कहा जाता था, यानी सौर ऑफ chota nagpur plateau. ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में फ्लड आती रहती थी, लेकिन अब किया क्या गया है कि इसमें और इसकी जो भी ट्रिब्यूटरीज हैं उसमें पर्याप्त मात्रा में डैम्स बना दिए गए हैं, जिससे अब इस एरिया में पर्याप्त मात्रा में इरिगेशन हो पाता है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की जनरेशन हो पाता है। इसके अलावा जो भी स्टील प्लांट्स हैं उनको भी वाटर सप्लाई पर्याप्त मात्रा में हो जाती है। और यदि हम बात करें कि chota nagpur plateau का कुल कितना एरिया है, तो ये है लगभग पैंसठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर। और यहाँ की जो एवरेज एलिवेशन है वो है 700 मीटर। और इधर की हाईएस्ट पीक की बात करें तो वो है पारसनाथ और इसकी कुल ऊंचाई है तेरह सौ छियासठ मीटर। और आप समझिए chota nagpur plateau mainly famous है अपने मिनरल्स के लिए। यहाँ पे भारत के लगभग सभी मिनरल्स पाए जाते हैं, जैसे आयरन ओर है, कोल है, लाइमस्टोन है, बॉक्साइट है, कॉपर है, जिंक है, यूरेनियम है। ये सभी मिनरल्स यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं।